नमस्कार आपका स्वागत है इस्ट्रिया डिल्स इंडिया में आपके साथ मैं पूनम प्रदानमंदीर नरेन मोधी ने गुरुवार को मध्यवर्देश के सतना छत्रपूर और नीमच में चुनावी सभाओं को संबोधित किया नीमच में उन्होंने कहा कॉंग्रेस ने एक दरफ भष्टाचार का कीला खड़ा किया दूसी दरफ भगवान राम को भी कालपनिक बता दिया था नीमच से पहले छत्रपूर की सभा में बोले कॉंग्रेस नहीं चाहती थी कि भगवान राम का मंदिर बने इन्होंने बुंदेल खंड को बुंद बुंद पानी के लिए तरसाया इन्हें सो साल तक तरसाईए सत्ना के लिए तरसा कर सजा दीजिए सत्ना की चुनावी सभा में पी-एम ने कहा अयोध्या में जिस भक्ती से हम प्रभुशी राम का भव्य मंदिर बना रहे हैं उसी भक्ती से गरीबों की घर भी बनाते हैं जिने पी-एम आवास नहीं मिले हैं उन्हें मोधी की गैरंटी है कि उनका घर भी बनेगा तीन दिसंबर को सरकार वापसी पर पी-एम आवास का काम तेजी से शुरू होगा यह मोधी है जिसने चार करोड घर बनाए लेकिन खुद के लिए घर नहीं बनाया मोधी ने युवाओं खास कर फर्स टाइम वोटर से कहा पूरे जुनाओं को आप लीड करिए इसी की साथ बने रहे एश्यान यूज इंडिया के साथ धन्यवाद